इसमें सबसे पहला अभ्यास हम करेंगे सूरी नमस्कार को पहले मध्यम गती के साथ और फिटी ब्रता से प्रेक्टिस करेंगे सूरी नमस्कार एक को सरवांगीन वयायाम के नाम से भी जाना जाता है इस अभ्यास को करने से हमारे सरीर की all-round fitness होती है अगर इस अभ्यास को आप पहले मध्यम गती के साथ और फिटी ब्रता से प्रेक्टिस करते हैं तो इस अभ्यास को करने से आप अपने वेट को तेजी से लॉज कर सकते हैं सबसे पहले आपने ऐसे ही समिस्तिती में सिधे खड़े हो जाते हैं आपके दोनों पैस भी कुछ तीजिए रहें और अपने सीर कोयते अपने घुटनों पर लगाने की कोशिज करें और स्वाथ चौड़ते हुए ऐसे परवत असन की पोजिशन पर आते हैं आपके छाती आपके घुटमे आपके बीच वाला पोर्सन ऐसे उपर की तरफ उठा और फिर इसके बाद आपने ऐसे घुटम्द आसन की पोजिशन पर आना है स्वाथ अंदर भरते हुए और स्वाथ चोड़ते हुए परवत आसन की पोजिशन पर आएं फिर स्वाथ अंदर भरते हुए अब अब अस्वत संचालन आसन की पोजिशन पर आते हैं अब आपका बाया पैर ऐसे आगे की तरफ रहेगा और स्वास छोड़ते हुए पाधस्तासना इसे ही से मध्यां बती के साथ और लंबे गहरे स्वास प्रस्वास के साथ की दिये च्वांच छोड़ते हुए पर्वत आसन फिर अश्टांग नमस्कार भुजंग आसन पर्वत आसन अस्तु सज्यालन आसन हस्तुत्तानासन फिर प्रणाम आसन ऐसे ही पहले से मध्यम गती के साथ कीजिए फिर इसे आप ती ब्रता से कीजिए अब हम इसे अब ती ब्रता से प्रतीज करेंगे प्रणाम आसन हस्तुत्तानासन पाधस्तासन अस्तु संचालनासन पर्वत आसन अस्तांग नमस्कार भुजंग आसन पर्वत आसन अस्तु संचालनासन पारिस्तातना हस्तुत्तानासन प्रणाम आसन यू हुआ है तर टोग फो तो चालीड़ हो यू हुआ हैं तो पार नचलीड़ हो गार टीम diz एक बालीड़ एंग कर दोतन खाना हैं एक कर रपार को तो अ घर। बालीड़ हैं ऐसे ही से कम से कम आप 5-6 राउंड कीजिए इसके बाद हम करेंगे डाउनवल्ड फेसी डॉक को बेरियेसन के साथ प्रेक्टिस करेंगे ऐसे ही बज़रासना की पोजिशन पर आपने बैर जाते हैं और अपने तो हाथों को जमीन पर ऐसे रखते हुए ऐसे टेबल टॉक की स्थिपी पर आते हैं स्वास छोड़ते हुए ऐसे डाउनवर्ड फेसिंग डॉक की पोजिशन पर आईए स्वास अंदर भरते हुए ऐसे अपने राइट पैर को ऐसे उपर को उठाई आपका पैर भी कुल सीधा पंजा उपर की तरफ तना हुआ हो स्वास छोड़ते हुए ऐसे अपने घुटने को ऐसे अपने नाप परिस्पर कराईए स्वास अंदर भरते हुए उपर और स्वास छोड़ते हुए नीचे भी दुशी साइड से स्वास अंदर भरते हुए उपर स्वास छोड़ते हुए ऐसे घुटने को नाप परिस्पर कराने की कोतित करें ऐसे ही दोनों पैरों से कम से कम आठ से दस बार कीजिए यह अभ्यास को करने से हमारा सरीर गर्म और स्वस्त रहते हैं और यह अभ्यास हमारे सरीर में बड़े वेफ़ेट को दूर करने वाला बहुत अच्छे अभ्यास है फिर नीचे और फिस के बार आपने ऐसे चाइल्ड पोज में रिलेक्स करते हैं